नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar media. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं आज दिन भर की तमाम बड़ी और मुख्य खबर, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कोरोना वायरस की वजह से अलग अलग जगह पर लग गया है लॉकडाउन। इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि रेमडेसिविर दवा के निर्यात पर पूरी तरह से रोक। इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि अरविंद केजरीवाल ने कोविड नाइन्टीन की समीक्षा के लिए बैठक की है। साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि कुंभ के मेले को लेकर सबसे बड़ी खबर है। इसके साथ ही I P L दो हज़ार इक्कीस को लेकर सबसे बड़ी खबर है और ऐसी ही बहुत सारी बड़ी खबरें हैं जिसके बारे में हर किसी के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। इसलिए आप सभी इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक बहुत ध्यान से देखिएगा। साथ ही हमारी आपसे बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक करके और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए बात करेंगे सीधे पहली बड़ी खबर से। तो रेमडेसिविर दवा के निर्यात पर पूरी तरह से रोक, कोरोना के बढ़ते मामलों के चलते केंद्र का फैसला। जी हां, देश में कोरोना महामारी की दूसरी लहर और ज़्यादा भयानक हो गई है, जिस वजह से अब रोजाना एक दशमलव पाँच लाख से ज़्यादा मामले सामने आने लगे हैं। इसके अलावा अस्पताल में भर्ती होने वाले मरीजों की संख्या भी तेजी से बढ़ रही है। पिछले कुछ दिनों से देश के कई राज्यों में रेमडेसिविर दवा की किल्लत देखने को मिली है, जिस वजह से केंद्र सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है, जिसके तहत रेमडेसिविर के निर्यात पर अब रोक लगा दी गई है। तो चलिए बात करेंगे अब हम सीधे एक और बड़ी खबर की तरफ। तो जी हाँ, पीएम मोदी और डच पीएम रूट ने किया ऐलान, भारत और नीदरलैंड मिलकर के अब साफ करेंगे नदियां। दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि भारत की नदियां आज के टाइम पर कितनी विषैली हो चुकी हैं। ऐसे में जल प्रबंधन के क्षेत्र में दिग्गज देश नीदरलैंड ने भारत के साथ मिलकर नदियों से प्रदूषण दूर करने के लिए रणनीतिक साझेदारी करने का फैसला किया है। जल पर मंत्री स्तरीय मौजूदा संयुक्त कार्य समूह को भी विस्तार दिया जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी और नीदरलैंड के प्रधानमंत्री मार्क रूट ने विगत शुक्रवार को वर्चुअल बैठक की थी। तो साफ है कि भारत और अब फाइनली नीदरलैंड मिलकर के भारत की नदियों को साफ करने पर जोर देंगे। बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो अरविंद केजरीवाल ने की है कोविड नाइन्टीन की समीक्षा बैठक, लोगों से की है खास अपील। जी हां, आपको बता दें दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने आज कोविड नाइन्टीन स्थिति पर एक समीक्षा बैठक की, जिसमें उन्होंने निर्देश दिया कि अस्पतालों में बेड की संख्या बढ़ाई जाए। साथ ही यह भी निर्णय लिया गया कि कई सरकारी और निजी अस्पतालों को एक बार फिर से पूरी तरह से कोविड अस्पताल बनाया जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने लोगों से रिक्वेस्ट की है कि आप सभी को जब जरूरत हो बहुत ज़्यादा तभी आप सभी घर से बाहर निकलें, अन्यथा आप घर से बाहर ना निकले तो ही ज़्यादा हर किसी के लिए अच्छा होगा। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो जीरो बैलेंस पर बैंकों ने की है मनमानी, एस बी आई ने ग्राहकों से जुटा लिए तीन सौ करोड़ रुपए। जी हां, जीरो बैलेंस या फिर basic saving bank deposit account से जुड़ी कुछ सेवाओं के लिए बैंकों ने मनमाने ढंग से वसूली की है। इसमें सरकारी या फिर निजी हर तरह के Bank शामिल हैं। ये दावा बॉम्बे आई I T की एक स्टडी में किया गया है। मतलब यह है कि अगर आप अपने Bank में जीरो बैलेंस मेंटेन नहीं करके रखते हैं तो निश्चित तौर पर ये Bank वाले आपके ऊपर चार्ज लगाते हैं और आपका कुछ पैसा काट लेते हैं, और ऐसा ही देखने को मिल रहा है। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो पीएम मोदी का ममता बनर्जी पर हमला, बंगाल में गवर्नेंस के नाम ने किया बड़ा गड़बड़ घोटाला। जी हां, पश्चिम बंगाल में सत्रह अप्रैल को होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी और तृणमूल कांग्रेस के बीच जुबानी जंग जारी है। इस बीच बंगाल दौरे पर गए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पर जमकर हमला बोला। बर्धमान में एक रैली को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने कहा कि बंगाल के लोगों ने विधानसभा चुनाव के चार चरणों में इतने चौके और छक्के लगाए कि भाजपा ने शतक पूरा कर लिया है, लेकिन वहीं टीएमसी की हालत खराब हो गई है। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की, तो शाही स्नान के लिए उमड़ी भीड़, कोरोना नियम की उड़ा दी गई धज्जियां। दोस्तों आप सभी को पता होगा कि कुंभ का मेला चल रहा है। ऐसे में आपको बता दें कि कई तरह की ऐसी घटनाएं आ रही हैं जिससे कि पूरी तरह से लोगों के होश उड़े हुए हैं। एक तरफ कोरोना वायरस इतनी तेजी से बढ़ रहा है तो दूसरी तरफ कुंभ में जो भीड़ है वो लगातार बढ़ती जा रही है। इसी वजह से लोग कह रहे हैं कि कोरोना वायरस यहाँ पर फैलने का बहुत ज़्यादा खतरा है, लेकिन बावजूद इसके लोग पानी में जम करके स्नान कर रहे हैं। और यहाँ के जो तमाम प्रशासन है उनका ये कहना है कि लोगों की इतनी बड़ी भीड़ है कि हम कंट्रोल करना चाहें तो भी नहीं हो पा रहा है। चलिए बात करेंगे अब हम एक और बड़ी खबर की, तो जी हां, ड्रग्स मामले में एन सी बी का बड़ा एक्शन, दाऊद के करीबी राजीव चिकना को कर लिया है तलब। दोस्तों आपको बता दें कि जो ड्रग्स का गंदा खेल है वो अभी भी बॉलीवुड में लगातार जारी है। इसी बीच आपको बता दें कि एन सी बी ने एक बार फिर से बड़ी कार्रवाई की है और दाऊद के बेहद ही करीबी राजीव चिकना को अब तलब किया है। और इसके साथ ही आपको बता दें कि ये जो राजीव चिकना है ये छोटा मोटा कारोबारी नहीं है, बल्कि ड्रग्स का ये माइंड मास्टर बोला जा रहा है। और इससे पता चलता है कि ड्रग्स का कारोबार जो है वो अभी भी पूरी तरह से मुंबई में बड़े लेवल पर हो रहा है। चलिए बात करेंगे अब हम एक और बड़ी खबर की, तो आज वानखेड़े स्टेडियम में चल रहा है पंजाब और राजस्थान का मैच। जी हां, आपको बता दें कि आज का जो मैच है वो पंजाब और राजस्थान के बीच में खेला जा रहा है। मैच काफी इंटरेस्टिंग है। आपको बता दें अभी तक की जो अपडेट है वो ये है कि एक सौ दस रन बना दिया है पंजाब ने और इसके लिए उन्होंने दो विकेट गंवा दिए हैं। के एल राहुल अभी भी बैटिंग कर रहे हैं जो कि काफी अच्छी फॉर्म में लग रहे हैं और अपने अर्धशतक के बहुत ज्यादा करीब हैं। चलिए बात करेंगे अब हम एक और बड़ी खबर की, तो जी हां, आज बैठक कर रहे थे उद्धव ठाकरे, महाराष्ट्र में लॉकडाउन को लेकर के ले सकते हैं बड़ा फैसला। दोस्तों आपको बता दें कि लगातार जो उद्धव ठाकरे हैं वो कोरोना वायरस पर अपनी नजरें गड़ाए हुए हैं और उनको पता है कि आने वाले दिनों में महाराष्ट्र में अगर कोरोना वायरस पूरी तरह से कंट्रोल नहीं होता है तो निश्चित तौर पर महाराष्ट्र जो है वो लॉकडाउन की तरफ बढ़ रहा है और महाराष्ट्र में लॉकडाउन लगाया जा सकता है। इसको लेकर के उद्धव ठाकरे ने आज बैठक की है और आज आप देखने वाले हैं कि बहुत जल्द इसको लेकर के एक बड़ा फैसला भी आपके सामने लॉकडाउन को लेकर आ सकता है। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की, तो पच्चीस सौ लोगों के लिए खुले हैं रोजगार के अवसर, फ्लिपकार्ट का अडानी समूह के साथ हुआ है समझौता। जी हां, आपको बता दें कि ये जो फ्लिपकार्ट है वो लगातार गौतम अडानी के साथ एक बड़ा समझौता कर रहा है और इससे आने वाले दिनों में दोस्तों रोजगार जो है वो हमारे देश में बहुत ज़्यादा बढ़ेगा और निश्चित तौर पर बेरोजगारी थोड़ी कम होगी। इससे पच्चीस सौ लोगों को रोजगार भी मिलेगा। तो फ्लिपकार्ट पूरी तरह से हमारे देश के लिए अग्रसर है। इसी बात पर वीडियो को लाइक कर देना।
चलिए बात करेंगे अब हम मौसम की। तो जी हां, आपको बता दें कि आज का मौसम पूरी तरह से बदल गया और दोस्तों छत्तीसगढ़, बंगाल में आंधी तूफान के साथ तेज बारिश के हैं आसार। दोस्तों जिस तेजी से मौसम में परिवर्तन हो रहा है उससे निश्चित तौर पर लोगों को परेशानी हो रही है। लेकिन बात करें अगर हम छत्तीसगढ़ और बंगाल की तो यहाँ पर आंधी और तूफान के साथ साथ तेज बारिश देखने को मिली है। इसके साथ ही मैं आपको बता दूँ कि उत्तर प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली के आसपास के एरिया में गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और लगातार जो टेम्परेचर है वो ऊपर होता जा रहा है, जिससे लोगों को अब गर्मी से काफ़ी परेशानी भी हो रही है। चलिए बात करेंगे अब हम एक और बड़ी खबर की। तो कर्मचारियों को पाँच की जगह अब हफ्ते में चार दिन करना पड़ेगा काम, तीन दिन मिलेगी छुट्टी, मोदी सरकार बदलने वाली है नियम। दोस्तों आपको बता दें कि मोदी सरकार जो है वो लगातार इस बात पर चर्चा कर रही है कि आने वाले दिनों देश के जो कर्मचारी हैं उनको हफ्ते में सिर्फ और सिर्फ चार दिन ही काम करना पड़े, इसके साथ ही उनको तीन दिनों की छुट्टी मिले। इसके पीछे बड़ी वजह यह है कि कर्मचारियों को थोड़ा आराम मिल सके और इसके साथ साथ उनके ऊपर ज़्यादा प्रेशर ना रहे। अब आने वाले दिनों में सरकार बहुत जल्द आप सभी देखेंगे कि नियमों में बदलाव कर सकती है और इसके बाद आप सभी को देखने को मिलेगा कि आप सभी को हफ्ते में तीन दिनों की छुट्टी मिलेगी। तो क्या आप चाहते हैं कि हफ्ते में तीन दिनों की छुट्टी हो? कमेंट करके जरूर बताना। बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो पेट्रोल डीजल की कीमतों में राहत, जल्द पिचहत्तर रुपए प्रति लीटर हो सकते हैं भाव। दोस्तों आपको बता दें कि पेट्रोल डीजल जो है वो बीच में कितने ऊपर चले गए थे ये हर किसी को पता है, लेकिन बावजूद इसके लोग उम्मीद लगाए बैठे थे कि पेट्रोल और डीजल के प्राइस एक बार फिर से कम होंगे और निश्चित तौर पर लोग एक बार फिर से सस्ते में पेट्रोल डीजल खरीद पाएंगे। तो बड़ी खबर यही है कि आने वाले दिनों में पेट्रोल और डीजल पिचहत्तर रुपये तक सस्ते हो सकते हैं। इसके पीछे बड़ी वजह यह है कि भारत अब उन देशों से तेल खरीद रहा है जहां भारत को अब पेट्रोल और डीजल सस्ता मिलेगा, भारत वहीं से खरीदेगा। और इसके पीछे बड़ी वजह यही है कि भारत अब उन देशों पर डिपेंड नहीं रहना चाहता है जहां पर पेट्रोल और डीजल महंगा मिलता है। और इसका नतीजा ये निकलेगा कि भारत के लोगों को आने वाले दिनों में पेट्रोल और डीजल बेहद ही सस्ते दाम में मिलने। तो आपको इस बात को जानकर खुशी हुई या फिर नहीं, कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी के साथ हम चलते हैं एक और बड़ी खबर की तरफ। तो यू पी में भी कोरोना हो गया बेकाबू, सी एम योगी का आदेश, निजी अस्पतालों को भी बना दें कोविड हॉस्पिटल। जी हां, कोरोना ने उत्तर प्रदेश में पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। प्रदेश में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना संक्रमण के रिकॉर्ड तोड़ पंद्रह हज़ार तीन सौ तिरपन नए मामले सामने आए हैं। इसके बाद कहीं ना कहीं सी एम योगी बहुत ज़्यादा अलर्ट हो गए हैं और उन्होंने कहा है कि जितने भी प्राइवेट हॉस्पिटल हैं वहां पर भी कोविड सेंटर बनना चाहिए। तो ये थी आज दिन भर की तमाम बड़ी और मुख्य खबर। दोस्तों वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।